नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर और मैं हूं आपके साथ शेरिन। अगर आप आधार कार्ड को ही नागरिकता कार्ड मानते हैं या फिर आपको लगता है कि नागरिकता प्रमाण देने में आधार कार्ड सर्वोपरि डॉक्यूमेंट है, तो आप बिल्कुल गलत हैं। जी हां, दरअसल कलकत्ता हाई कोर्ट में UIDAI यानी कि भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण के वकील की तरफ से एक नई दलील दी गई है, जिस पर उन्होंने कहा है और सीधे तौर पर यह बात जो है वो कह दी गई है कि आधार कार्ड जो है वो नागरिकता या फिर निवास का प्रमाण पत्र नहीं है। और इसी के साथ UIDAI की तरफ से तीन और जो गाइडलाइन है वो आधार कार्ड को लेकर जारी की गई है, जिन्हें आधार कार्ड में करना पड़ेगा अपडेट। जी हां, दरअसल आपके लिए बता दें कि इन दिनों देश में रोहिंग्या, बांग्लादेशी और जिस तरीके से लगातार घुसपैठी बढ़ रहे हैं, कई राज्यों से घुसपैठियों को पिछले ही सालों में, महीनों में कई जगहों से गिरफ्तार किया गया है, जिनके पास आधार कार्ड भी मिले हैं। और इसीलिए अब UIDAI की तरफ से अब आधार कार्ड को लेकर तमाम सख्त कदम जो है वो उठाए गए हैं। दरअसल कलकत्ता हाई कोर्ट में लगाई गई थी एक याचिका जो कि आने वाले कानून या फिर जिस कानून को लेकर केंद्र सरकार के मंत्री कई बार जिक्र कर चुके हैं, एनआरसी के विरोध में एक याचिका लगाई गई है और पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने केंद्र सरकार को इस पूरे मामले को लेकर पत्र भी लिखा था, जिस पर कल सुनवाई करते हुए है जो है वो दोनों पक्षों का फैसला सुना गया। दोनों पक्षों ने जो है वो अपनी दलीलें रखी। इसी के साथ UIDAI की तरफ से पेश हुए वकील ने जो है वो कलकत्ता हाई कोर्ट में कह दिया कि अधिनियम के प्रावधानों का हवाला देते हुए उन्होंने कहा है कि आधार संख्या होना नागरिकता या फिर निवास का प्रमाण नहीं है। और इसी के साथ वरिष्ठ वकील लक्ष्मी गुप्ता ने यह भी कहा है कि देश में लक्षित सरकारी सब्सिडी के उद्देश्य से एक सौ बयासी दिनों तक रहने वाले निवासियों को आधार कार्ड जारी किया जाता है और एनआरसी के खिलाफ संयुक्त मंच द्वारा आधार अधिनियम 2023 के विनियम 28 ए को रद्द करने के लिए जो याचिका लगाई गई है उसके विरोध में ही जो है वो वकील ने यानी कि UIDAI के वकील ने जब अपनी दलीलें दी तो उन्होंने सीधे तौर पर यह कह दिया है कि विदेशी रूप से नागरिकों से संबंधित ये मामला पूरी तरीके से खारिज कर दिया जाना चाहिए, क्योंकि ये जो याचिका लगाई गई है ये एनआरसी को लेकर अगर लगाई गई है या फिर आधार कार्ड को लेकर कहा जा रहा है तो आधार कार्ड उन्हीं लोगों का रद्द होगा, यानी कि अगर चाहे तो विदेशी नागरिक जो कि भारत में रह रहे हैं, चाहे फिर वो बाहर विदेश से आए हैं या फिर भारत के सटे हुए देशों से आए हैं, अगर वो भारत में रह रहे हैं और उनके पास आधार कार्ड है तो उसे UIDAI जो है रद्द कर सकता है। और इसी के साथ लक्ष्मी गुप्ता ने यह कहा है कि UIDAI देश में लंबे समय तक रहने वाले किसी विदेशी नागरिक के आधार कार्ड और उसके वीजा की अवधि को समाप्त करने के बाद निष्क्रिय कर सकता है। और देखिए इसी के साथ आपके लिए बता दें, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया है कि अब आधार कार्ड में जो है वो कई नियमों को लेकर बड़े चेंजेस जो हैं वो किए गए हैं, क्योंकि अब UIDAI की तरफ से आधार कार्ड बनवाने की प्रक्रिया में बड़ा बदलाव किया गया है, जिसके तहत अगर 18 साल या उससे अधिक उम्र के लोग यदि आधार कार्ड के लिए एनरोलमेंट कराएंगे तो उन्हें कई अधिकतम 6 महीनों में मिलेगा, यानी कि उन्हें कार्ड अब 6 महीनों में मिलेगा। इमरजेंसी के बेसिस पर पहले की तरह जो है वो आधार कार्ड चंद महीने या फिर एक महीने में बनकर नहीं आएगा। भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण यानी कि UIDAI में एनरोलमेंट करने के बाद व्यक्ति का राष्ट्रीय, राज्य और जिला यानी कि स्थानीय स्तर पर वेरिफिकेशन भी किया जाएगा। और ये वेरिफिकेशन पहले सिर्फ और सिर्फ पासपोर्ट के लिए अनिवार्य था, पर अब आधार कार्ड के लिए भी अनिवार्य कर दिया गया है। और अब से ये 3 स्तरीय वेरिफिकेशन व्यवस्था लागू हो चुकी है। दरअसल आधार सेवा केंद्र से एनरोलमेंट करवाने के बाद सेंटर से पहले व्यक्ति का डाटा और इसी के साथ बेंगलुरु स्थित डाटा सेंटर पहुंचेगा, जो कि बेंगलुरु में सबसे बड़ा ऑफिस जो है, जो मेन सेंटर है UIDAI, वहां पर जो है वो डाटा भेजा जाएगा और वहां से सत्यापन के बाद ही जो है वो जिस जगह पर ये जो आधार कार्ड बनाया जाएगा वहां पर भेजा जाएगा। और देखिए इसी के बाद पहले बेंगलोर, फिर देश की राजधानी Delhi और उसके बाद जहां से जिस भी व्यक्ति ने बनवाया है अपना आधार कार्ड वहां उसे पोस्ट कर दिया जाएगा। इन 3 स्तरों की वेरिफिकेशन के बाद ही व्यक्ति को आधार कार्ड अब मिलेगा और राज्य स्तर पर और जिला स्तर पर वेरिफिकेशन की प्रक्रिया भी अब शुरू कर दी गई है। फर्जी आधार कार्ड के चलते ये तमाम बदलाव जो हैं वो किए गए हैं और सुरक्षा संबंधी सभी पहलुओं को देखते हुए नई व्यवस्था जो है वो लागू कर दी गई है। आधार योजना के पहले चरण में 2010 से 2011 के एनरोलमेंट के बाद जिन लोगों के आधार कार्ड बनाए गए थे उस समय निजी एजेंसियों के पास भी आधार कार्ड बनवाने का जिम्मा था। तब आवेदक द्वारा दी गई मौखिक जानकारी के आधार पर ही एनरोलमेंट कर दिए गए थे और इनमें कुछ आधार फर्जी होना भी पाया गया था। और राजधानी भोपाल में ही पांच, यानी कि मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में ही पहले साल में जो है वो लगभग सत्रह ऐसे मामले सामने आए थे जहां पर फर्जी आधार कार्ड बनाए गए थे। और देखिए, एक और अहम बात यह है कि आज देश भर में से कई ऐसी गिरफ्तारियां हुई हैं जहां से कई फर्जी लोग रोहिंग्या बांग्लादेशियों की गिरफ्तारी हुई है, जिनके पास से आधार कार्ड मिले हैं, क्योंकि पैसे के चलते कई जगहों पर जो है ये फर्जी आधार कार्ड डॉक्यूमेंट बनाए जाते हैं। पर अब आपके लिए बता दें कि UIDAI की तरफ से जिस तरीके से पासपोर्ट को दस साल के बाद जो है वो अपडेट कराना होता है और दूसरा पासपोर्ट जो है वो एजेंसी से बनकर आता है, भारत सरकार द्वारा बनकर आता है। और अब ऐसे ही आधार कार्ड को भी, यानी कि दस साल पुराने आधार कार्ड को भी अब अपडेट कराना हो गया है जरूरी। जी हाँ, दस साल या उससे पुराना आधार कार्ड होगा तो शायद आ सकती है आगे चलकर तमाम मुश्किलें, क्योंकि ये तमाम गाइडलाइन और व्यवस्था जो है वो अब UIDAI के पोर्टल पर भी जिसकी जानकारी डाल दी गई है, जिससे कि नागरिक जो हैं जिनका आधार कार्ड दस साल से ज्यादा पुराना हो चुका है वो उसे समय के साथ जो है वो उसे अपडेट करा ले, क्योंकि देखिए उससे जो है वो पुराने आधार कार्ड वाले लोगों के लिए पता और पहचान अपडेट कराना जरूरी है। आधार कार्ड अपडेट कराने के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन जो है वो दोनों की व्यवस्था जो है वो कर दी गई है। और इसी के साथ देखिए ऑनलाइन फ्री अपडेशन की डेडलाइन भी तीन बार बढ़ाई जा चुकी है। पिछले महीने ये डेडलाइन जो है वो जून से सितंबर तक की तय की गई थी। और इसके लिए बता दें कि ऑनलाइन अपडेशन में पता और पहचान दोनों ही से जुड़े जो है वो डॉक्यूमेंट अपलोड करना अनिवार्य है और उसके बिना अपडेट नहीं हो पाएगा। और अगर आप ऑफलाइन अपडेट के लिए जाते हैं तो आपका बायोमेट्रिक डाटा, फिंगरप्रिंट और आयरिश फेस स्कैन जो है वो किया जाएगा। और ये आधार कार्ड के केंद्र पर भी तमाम व्यवस्थाएं जो हैं वो अब मौजूद जो हैं वो सरकार और UIDAI के द्वारा करा दी गई हैं। खैर, देश में जिस तरीके से लगातार रोहिंग्या, बांग्लादेशी और बाहर से आकर लोग लगातार बस रहे हैं, जिस पर अब सरकार की जो है वो सख्त नजर पैनी हो चुकी है और सख्त नजर है, इसीलिए लगातार जो है वो आधार कार्ड से लेकर तमाम डॉक्यूमेंट्स पर ये तमाम चीजें और व्यवस्था जो है वो करी जा रही हैं, जिसके खिलाफ कई राज्य सरकारों ने तो इस तरीके के बयान भी दे दिए हैं। जिस तरीके से एनआरसी और तमाम चीजों को लेकर ममता बनर्जी की भी बौखलाहट कई बार सामने आई है, क्योंकि एनआरसी को लाने की जो है वो बात अभी तक केंद्र सरकार की तरफ से नहीं की गई है, पर जैसे ही सीएए लागू कर दिया गया है देश में, इसको लेकर कहीं ना कहीं उन विपक्षी पार्टियों को डर है जो कि सिर्फ और सिर्फ बाहर से आए हुए लोगों को देश में, राज्यों में बसा रही हैं, सिर्फ और सिर्फ अपने वोट बैंक के चलते। और इस तरीके की समस्या पाकिस्तान और बांग्लादेश जैसे देशों से सटे हुए राज्यों में काफी ज्यादा है, जिसको लेकर अब केंद्र सरकार काफी ज्यादा सख्त है। खैर, इस पूरे मामले पर आपकी जो भी राय हो, आप हमें कमेंट कर कर जरूर बताइए। धन्यवाद।